हम आपके लिए बेसाग मेने की दूसरी कहानी लेकर आए हैं दोस्तों किसी गाउ में एक पती पतनी रहते थे वो बहुत ही गरीब थे लकडी का गटर बेचकर अपना पेट भरा करते थे बेसाग का महिना आया सब लोग बेसाग इसनान करने लगे तो उसकी ओरत ने भी बेसा पाट करती थी एसा करते एक मेहना बीट गया पतनी नहा दोकर एक एक बचाईवी लकडियों का गठर बनाकर उन्हें बेचने गई और भगवान का नाम लिया तो लकडिये चंदन की हो गई वह राजमेल से होकर गुजरी तो राजा को चंदन की खुश्वू आ गई राजा का मेहना नाया है उनको जीमाओं इतना समान दे दीजिए राजा ने नोकरों के साथ पांच ब्रामन जीमा ने जितना समान उसके घर बेज दिया दाल बाटी चूर्मा ब्रामनों को जीमाया और खुब उनकी सेवा करी और यता सक्ति उन्हें दक्सना देकर उनका आशिरवा पाया पति गठर बिखा नहीं तो उसको आने में देरी हो गई इदर ब्रामनों और भगवान के आशिरवास से उसकी जोपड़ी महल में बदल गई रसोई में 36 परकार के पकवान हो गई पति का गठर बेच कर आया तो उसी जोपड़ी नहीं दिखाई दी वो पड़ोसन से पूछने लगा पड़ोसन बोली तुम दो लकडियां बेचने जाते हो तुमारी पतनी इसनान ध्यान पूजा पाट करती है ब्रामन जी माती है बाकि तुम जानो और तुमारा काम इतने में उसकी पतनी आ गई पति से बोली यही अपना घर है पति को गुसा आया और बोला तुने चोरी की यह डाका डाला जो अचानक इतना सारा धन आ गया तब वह बोली मैंने बेसाग इसनान किया है बड़ पीपल सीच्चा है इसलिए उसका फल मुझे भगवान ने दिया है ब्रामर जी माने के लिए रोज आपकी लकडियों के गटर में से एक लकड़ी निकाल लेती थी वो लकडिया भगवान की करपा से चंदन हो गई बेचने गई तो राजा ने गठर मांगा मैंने राजा से सूखा समान मांग लिया जिससे मैंने ब्रामन जीमाए और उन्हें दक्षिना दी ब्रामनों ने आशिरवात दिया उसका फल भगवान ने हमें दिया तब पति को तसलिया गई दोनों पति पतनी ने साथ भोजन किया महलों में बास किया है बगवान जैसे उन पति पतनी के भंडार वरे वैसे सब के भढ़ना खोटी की खरी अधूरी करो सबकी मन की पूरी तो दोस्तों कैसा लगा आपको यह वीडियो आप हमें कमेंट बोक्स में बताएं तथा अपने दोस्तों और इस्तिदारों को इसे जादा से जादा सेयर करें और हाँ दोस्तों अगर आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो उससे सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि मेरे ऐसे ही वीडियो आपको जल्द ही मिल सके धन्यवाद